Hello friend, welcome to channel knowledge of pharmacy. तो ostocalcium और विटामिन बी ट्वेल्व सस्पेंशन का आज हम रिव्यू करते हैं। तो इसमें स्ट्रेंथ की बात करते हैं तो विटामिन डी थ्री जो कि कैल्सीफेरॉल 200 हंड्रेड I you और vitamin B twelve two point five M G, calcium phosphate equivalent elemental calcium eighty two M G. तो ये इसकी स्ट्रेंथ है। और ब्रांड नेम की बात करें तो ostocalcium आप देख ही रहे हैं, ostocalcium और Calcimax और Caldikind, ये सस्पेंशन आपको मार्केट में मिल जाएंगे। यूजेज की बात करें कि कैसे उपयोग करते हैं तो डिफिशेंसी यानी कमी में, यानी कमी अगर होती है किसकी, विटामिन डी, विटामिन डी की या ostocalcium या बी ट्वेल्व की, तो हम इस सस्पेंशन को जब कमी है, डिफिशेंसी है बॉडी में, तो हम इसको यूज करते हैं बच्चों की बॉडी में। गिव your child required, अगर आपके बच्चों में ये कमी दिखती है तो उस कमी की जो आवश्यकता है उसको पूरा करने के लिए हम यानी डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। और करता क्या है ये, ये मेंटेन करता है और स्ट्रॉन्ग करता है बोन एंड टीथ, यानी हड्डियों को ये मजबूत करता है बच्चे की, और दांतों के लिए भी ये दांतों को भी मजबूत करता है, उसके लिए भी फ़ायदेमंद है क्योंकि बच्चों के दांत ज़्यादा निकलते हैं तब भी इसको जो है दिया जाता है, डॉक्टर देते हैं। और पता कैसे चलता है कि अगर कैल्शियम की डिफिशेंसी है तो बच्चा क्या करता है, बच्चा मिट्टी खाने दे, बच्चे जो हैं वो मिट्टी खाते हैं, मिट्टी खाने लगते हैं और मिट्टी के साथ जो है बहुत सारे जो है निमेटोडा ये सब, अ, मिट्टी में रहते हैं ना, ये पेट में चले जाते हैं और दिक्कत हो जाती है। तो इस वजह से डॉक्टर इसको प्रेस्क्राइब करते हैं क्योंकि ये जो है उसकी कमी को पूरा कर देता है और बच्चे मिट्टी खाना बंद कर देते हैं। तो जो है ये, अ, बच्चों को दिया जाता है। या ostocalcium ग्रोइंग यानी कैल्शियम विटामिन डी जो है ये बिल्डिंग ब्लॉक बोन्स, बोन्स को निर्माण में यानी बोन्स के विकास में भी इनका रोल है, तब भी दिया जाता है। या ostocalcium हेल्प करते हैं, एक डेली जो डेली हेल्प करते हैं और स्ट्रॉन्ग बनाते हैं योर मतलब जो उनकी डेली रिक्वायरमेंट है कैल्शियम की उसको भी पूरा करते हैं। और ये बैलेंस बना के रखते हैं मिनरल्स का, यानी balance the level of minerals का लेवल ये बना के रखते हैं। तो ये इम्पॉर्टेंट होते हैं बच्चों के लिए, तभी डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। यानी ग्रोथ के लिए, ये ग्रोथ के लिए इम्पॉर्टेंट है और हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाता है, तो ये जो है डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। Side effect की बात करें तो नोजिया, हल्की सी नोजिया हो सकती है, मितली या वोमिटिंग उल्टी हो सकती है ज़्यादा लेने से, या कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज की समस्या हो सकती है, या स्टमक जो है पेट जो है अपसेट हो सकता है अगर इसका ज़्यादा जो है लिया जाए तो, या फिर अगर ओवरडोज इसको, जैसे ओवरडोज अगर लेते हैं, ज़्यादा दिन तक लेते हैं तो किडनी स्टोन या गुर्दे की पथरी का ख़तरा होता है। और इसको उपयोग ना करें इन कंडीशन में, कभी इसको उपयोग ना करना चाहिए। यदि किसी इस पर जो है जो है <clears throat> लिखा है कि यदि किसी घटक से आपको एलर्जी है या किसी इंग्रेडिएंट से आपको एलर्जी है या रक्त या मूत्र में कैल्शियम का स्तर या विटामिन डी का स्तर में वृद्धि है या बढ़ गया है या किडनी की कोई समस्या हो या जो है गुर्दे में पथरी हो, ये अगर बच्चों को कोई दिक्कत है तो इसका उपयोग ना करें, तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करें। और इसकी डोजेज की बात करते हैं तो टू से फोर एम एल जो है डेली का डोज है। ओके thanks. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।